अब तक हमने आपको दिल्ली की पांच अलग अलग रहसे मैई और भूतिया जगाहूं के बारे में बताया और आज हम अपनी छटी किष्ट लेकर आपके सामने पेश हैं और इस जगा का नाम है मालचा महल मालचा महल राजधानी दिल्ली के दक्षर रिच के बीड़ों में छुपा है इस महल के किस्से चारों और काफी मशूर है इसका निर्मान करीब साथ सो वर्ष पहले राजा फिरोट शाहत दुगलक ने करवाया था वो इस महल को अपनी शिकारगाह के रूप में इस्तमाल किया करते थे यह महल पिछले दश्कों से वीरान और अकेला है और लगभख खंडर में तबदील भी हो चुका है इस खंडर हो चुके महल में 1985 में अवद घराने की बेगम विलायत महल अपने दो बच्चों पांच कामवार और बारा पालतु कुत्तों के साथ रहने आई थी इस महल में आने के बाद वो कभी इस महल से बाहर नहीं जा पाई और ये रहस्ते आज तक दफन है इसी महल में बेगम साहिबा विलायत खान ने सितंबर 1993 को आत्महत्या कर ली थी कहते हैं कि बेगम की रूह आज भी उसी महल में भटकती है लोगों का कहना ये भी है कि ये रूह किसी का नुकसान नहीं करती पर अपने होने का एहसास जरूर कराती है एजी ही एक और भूतिया जगह के बारे में आपको हम बहुत जल्द बताएंगे अपने अगले एपिसोड में तब तक के लिए ऐसी तमाम जगाहों की जानकारी लेने के लिए सब्सक्राइब करें आपका अपना न्यूस चैनल टॉप न्यूस जस्ट फो यू टॉप न्यूस से आकाश की रिपोर्ट